नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study point में। फ्रेंड्स देखिए, जिन लोगों ने UP Pareeksha सफलता की ऐप डाउनलोड नहीं की है, सबसे पहले Google play store पर जाइएगा, वहां से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। अब देखिए, डाउनलोड करने के फ़ायदे क्या हैं। पुलिस का डेली डोज आपको यहाँ पर निःशुल्क प्राप्त होगा, क्योंकि जो लोग भर्ती की तैयारी कर रहे हैं यूपी पुलिस की, आरपीएफ, एसआई और कांस्टेबल की, तो उन लोगों के लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट होने वाली है शिक्षक भर्ती का जो एग्जाम आपका होने वाला है 6 जनवरी को, उसके लिए भी आप निःशुल्क तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। और जो फ्रेंड्स आरपीएफ, एसआई और कांस्टेबल की online test series खरीदना चाहते हैं, उनके लिए मैं आपको कोड दे रहा हूँ S T U D O double F five zero. बाकी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर दोस्तों आप इस कोड को डालेंगे तो आपको 50% छूट इसकी मिल जाएगी। दोस्तों पहले भाग में हमने काफ़ी कुछ कर लिया था। अब देखिए सेकंड भाग है आपका सी टेट के लिए जो मैथ है संख्या पद्धति का, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे थे। जुलाई 2013 में कैसा क्वेश्चन आया था कि 509 और 3028 का योग। तो फ्रेंड्स ये भी कुछ सवाल है, सिर्फ इन दोनों को आपको जोड़ना है, ठीक है, इन दोनों को आपको जोड़ना है, आपका योग आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, निम्नलिखित में से कौन सा मुक्त अंत वाला प्रश्न है। मुक्त अंत वाला प्रश्न, चलिए इसको थोड़ा जूम कम करेंगे ताकि आपको सारे क्वेश्चन जो ऑप्शन हैं वो दिख सकें। ठीक है फ्रेंड्स, देख लीजिएगा ऑप्शन आपने। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि दोस्तों इसमें क्या है, दो सात से बड़ी कोई चार संख्या लिखनी है। देखिए दो और सात से बड़ी कोई चार संख्या लिखनी है, तो ऐसा नहीं है कि दोस्तों हम ये लिख देंगे कि तीन आठ चार नौ, ऐसा थोड़ा ही है, कुछ भी लिख सकते हैं हम आगे को, ठीक है, लेकिन सीमा में रहकर। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आएगा फोर्थ ऑप्शन। अगला प्रश्न आपका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर संख्या को नौ से भाग देने पर शेषफल क्या होगा। नब्बे हजार सात सौ सात को नौ से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। तो आपको करना क्या है, सीधा सीधा नौ से भाग कर देनी है, इसका जो शेषफल आया आपका वही शेषफल इसका आंसर हो जाएगा। बट मैं आपको आंसर इसका बता देता हूँ, क्वेश्चन नंबर पचानवे का इसका पाँच शेष आएगा फ्रेंड्स, पाँच शेष आएगा। और सत्तर हज़ार पाँच सौ साठ में पाँच और छः के स्थानीय मानों का गुणनफल। देखिए दोस्तों आप अपने स्थानीय मान को बहुत अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन आने ही वाला हंड्रेड वन परसेंट। अब देखिए पाँच और छः के स्थानीय मान, छः का स्थानीय मान दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा साठ, पाँच का स्थानीय मान हो जाएगा यहाँ पर पाँच सौ, ठीक है। गुणनफल ज्ञात करना इनका, तो इन दोनों की जो है गुणा कर देनी है हमें, क्या करनी है, गुणा कर देनी है। और गुणा करके हमारा आंसर देखिए जाएगा लगभग ये, ये जाएगा हमारा आंसर तीन, तीस हज़ार हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंड, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा यहाँ ये थर्ड वाला। ये भी क्वेश्चन दोस्तों बार बार रिपीट हो रहा है एग्जाम में कि दस दहाई प्लस दस सैकड़ा प्लस दस इकाई बराबर है। दस दहाई ग्यारह सैकड़ा और बारह इकाई। अब देखिए दस दहाई ये हो गई है ना, और ग्यारह सैकड़ा, ग्यारह सैकड़े में कितने जीरो लगते हैं, दो लगते हैं, और बारह इकाई, बारह ये होगी इकाई, ठीक है। दस दहाई में कितने जीरो लगेंगे, दो जीरो लगेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब इसको जोड़ के जो आंसर आएगा दोस्तों हमारा, वो आ जाएगा हमारा यहाँ पर आंसर, ठीक है, ओके। तो फ्रेंड्स इसको हल कर लीजिएगा, देखिए दोबारा से हल करेंगे इसको। क्या पूछ रहा है, दस दहाई, दहाई में कितने जीरो लगते हैं, एक जीरो लगता है ना, दस दहाई, और सैकड़ा में दो जीरो लगती हैं, ओके। तो इसके ये हो जाएगा हमारा ग्यारह सैकड़ा प्लस बारह इकाई, सबको जोड़ लीजिएगा, आंसर आ जाएगा हमारा बारह बारह, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। गुणनफल तीन हज़ार एक गुणा एक सौ एक में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या हो, ये वाली संख्या जो है प्राप्त हो। सबसे पहले इन दोनों की गुणा कर लीजिएगा, ठीक है, और बाकी इसमें से जो गुणन जो गुणा करके आए दोस्तों ये घटा देना है, ठीक है। जो संख्या आएगी वही आपका प्राप्त संख्या हो जाएगी, है ना। इस तरह से आप इस सवाल को कर सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा पहला वाला ऑप्शन ही सही हो जाएगा, करके देख लीजिएगा, कोई दिक्कत आए तो कमेंट्स बॉक्स में लिख देना, कोई दिक्कत नहीं होगी आई थिंक. संख्या दी हुई है इसको तैंतालीस से भाग करने पर भाग पर, तो भाग का सवाल है, इसे भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आएगा, चौंतीस अठासी को बारह से भाग करने पर प्राप्त शेषफल और चौबीस सौ अठहत्तर को ग्यारह से भाग करने पर प्राप्त शेषफल में अंतर बताइएगा। देखिए इन दोनों की पहले भाग करेंगे, फिर इन दोनों के भाग करेंगे, जो इनका दोनों भाग आएगा, ठीक है, जो शेषफल आएगा उनमें आपको अंतर ज्ञात करना है। सिर्फ क्या ज्ञात करना है, अंतर, ठीक है, कर सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किसी पिज्जा का एक चौथाई भाग रेनू ने खा लिया, शेष पिज्जा को बारह बच्चों में बराबर भाग बराबर बांट दिया गया, इनमें से प्रत्येक बच्चे को पिज्जा का कितना भाग मिला, कितना भाग पिज्जा का मिला। आप देखिए इस क्वेश्चन को हम देख लेते हैं किस तरह से करेंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों हम एक बार भी पीछे रिपीट भी कर चुके हैं, बट ऐसा क्वेश्चन नहीं था, थोड़ा डिफरेंट था, है ना। तो रेनू द्वारा खाया गया भाग कितना हो जाएगा, एक बटे चार भाग हो जाएगा। और दोस्तों जो पिज्जा बचेगा वो कितना बचेगा, एक पिज्जा था ना, तो एक में से एक बटे चार भाग खा लिया था हमने, तो इसको हल करेंगे दोस्तों हमारा तीन बटे चार हो जाएगा, ठीक है। अब तीन बटे चार हो जाएगा, तीन बटे चार भाग को हमने क्या करा, बारह बच्चों में बांट दिया। कितने बच्चों में बांट दिया इसको, बारह बच्चों में बांट दिया, ठीक। तीन बटे चार गुणा बारह, ठीक है, तीन बटे चार था गुणा बारह लिख दिया यहाँ पर, कोई प्रॉब्लम कुछ नहीं। तीन बटे बारह चौक अड़तालीस, और इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों एक बटे सोलह। इसको हल करने के बाद एक बटे सोलह आंसर आ जाएगा।
स्थानीय मान का सवाल दोस्तों फिर आपको देखने को मिल रहा है। संख्या दी हुई है, इसमें पाँच के स्थानीय मान तथा इसके अंकित मान का आंसर बताना हमें, अंतर बताना है मतलब। तो देखिए पाँच के स्थानीय मान, पाँच का स्थानीय मान क्या हो जाएगा यहाँ पर? पाँच जो यहाँ पर लिख रहा है उसके आगे जितने ज़ीरो हैं, जितनी संख्याएँ हैं या जितने अंक हैं उनमें ज़ीरो में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। और जो अंकित मान होता है वो उतना ही होता है, ठीक है। अब इसमें से हम इसको घटाएंगे, यहाँ आंसर हमारा आएगा थर्ड वाला ऑप्शन, थर्ड वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा दोस्तों। चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या का योगफल बताइएगा। 2014 को में क्वेश्चन ये पूछा गया है। चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी? चार बार हम नौ लिख लेंगे, ठीक है। और तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या कितने हो जाएगी? तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या, तो एक लग के डबल जीरो लगा देंगे, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या हो गई। अब योगफल देखिएगा, ये नौ हो जाएगा यहाँ पर, फिर नौ हो जाएगा, दस के जीरो हासिल लगा एक, फिर हो जाएगा ये वाला, ठीक है। यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा दोस्तों। और फ्रेंड्स साथ ही साथ वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक का बटन भी दबाते रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर दोस्तों फिर से एक बार वही मिल रहा है, तो इस क्वेश्चन को आप करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। 26 और 26 शतांक को लिखा जाता है। अब देखिए ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा आपको मायूस सा कर सकता है, आप सोचेंगे फ्रेंड्स ये कैसे होगा, बट आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक शतांक बराबर कितना होता है? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, ठीक है। छब्बीस शतांक कितने होते हैं? ज़ीरो पॉइंट दो छः, छब्बीस शतांक ये हो जाएंगे, यानी कि सौवां भाग इस तरह से बोल सकते हैं हम। तो छब्बीस प्लस ज़ीरो पॉइंट टू छः यानी कि छब्बीस पॉइंट ज़ीरो पॉइंट दो छः, इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, या लिख सकते हैं छब्बीस पॉइंट दो छः, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर, इस तरह भी हम इसको लिख सकते हैं। क्वेश्चन आ गया आपका एक सौ छः, गुणनफल ग्यारह सौ नौ पाँच सौ पाँच में कौन सी संख्या घटाई जाए ताकि ये प्राप्त हो। इन दोनों की गुणा कर लीजिएगा, जो जो गुणा करके आएगी संख्या उसमें से इसको घटाइएगा, जो संख्या आएगी वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट है आपका संख्या दी हुई है, भाग का चिन्ह है ग्यारह, और इस तरह से प्राप्त शेषफलों का गुणनफल बताइएगा। इन दोनों की भाग कर लीजिएगा, इन दोनों की भाग कर लीजिएगा, जो शेषफल आए इन दोनों की हम गुणा कर देंगे, ठीक है, आंसर आ जाएगा आपका। अगला प्रश्न आपका हो जाएगा तीन सही एक बटे तीन में कितने एक बटे छः हैं। चलिए इसको सही रूप में बदल लेंगे, बट फिर भी मैं आपको करा चुका हूँ। तीन तीन नौ और एक दस बटे तीन। अब इसके बटे में कितना हो जाएगा? एक बटे छः। और देखिए छः जाएगा ऊपर और एक हो जाएगा इधर, दस गुणा छः अपॉन थ्री गुणा एक, यानी कि तीन दूनी छः, दस दूनी कितने हो जाएंगे बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका फोर ठीक हो जाएगा।
चलिएगा, आप देख लीजिएगा स्थानीय मान का सवाल आ गया फ्रेंड्स। भाई सिंपल सवाल हो जाएगा, क्योंकि पाँच के स्थानीय मानों का योग बताना, इसमें भी पाँच का स्थानीय मान निकालेंगे, इसमें भी इसमें भी, और बाकी तीनों को जोड़ देंगे, आंसर हमारा बन जाएगा। कर सकते हैं ना फ्रेंड्स? ये संख्या आ गई आपके निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? इसको पढ़ लीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका 110 है ये। देखते हैं फ्रेंड्स क्या होता है इसका आंसर। थर्ड ऑप्शन देखिएगा, ये हो जाएगा आपका सही। दो विषम संख्याओं और एक सम संख्याओं का योगफल एक सम होता है, सम संख्या है। अब देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं। इन दोनों की गुणा कर लेंगे हम, जो संख्या आएगी उस संख्या से ये घटा देना है। जो संख्या हमारी घटानी, घटाकर आएगी ना, वही हमें जोड़ना होगा, है ना। चलिए मैं इस सवाल करके दिखा देता हूँ आपको। आप इस सवाल को इस तरह से कर सकते हैं, 102 गुणा दो सौ एक माइनस माइनस एक्स, यानी कि एक्स घटा जाए, एक्स तो मान लेंगे हम, बाकी जो संख्या है यहाँ पर बराबर में इसको इस तरह से ही लिख लेंगे। ओके, अब जो ये गुणा करके कितना आएगा हमारा, बीस पचास दो, इस तरह से जाएगा, माइनस एक्स बराबर ये वाली संख्या हो जाएगी यहाँ पे। ओके, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये वाली संख्या जो है हमारी नौ उन्नीस निन्यानवे नौ माइनस क्या हो जाएगा हमारा ये वाला, ठीक है, ये वाला, यानी कि जो बड़ा है, ये जो, ये जो बड़ा है आपका, ये छोटा है, तो इसमें से हम इसको घटा देंगे, तो आंसर कितना हो जाएगा हमारा, 503 आंसर आ जाएगा, पहला ऑप्शन हो जाएगा। अब ये भी भाग का सवाल है, संख्या दी हुई है, इसको 11 से भाग देने पर प्राप्त भागफल व शेषफल का योगफल बताना आपको, तो इन दोनों की भाग कर लीजिएगा, ठीक है, भागफल क्या आएगा और शेषफल क्या आएगा, इन दोनों का जो है जोड़ देना है। ओके, आंसर आ जाएगा आपका। फिर सवाल दोस्तों वही हो गया आपका, छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस हैं, कर सकते हैं आप आसानी से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जाएगा यहाँ पर कि रवि के पास तीन दर्जन चॉकलेट हैं, उसने एक तिहाई भाग अपने पड़ोसी को, एक छठा भाग रोहना और एक चौथाई भाग अपनी बहन को दे दिया, उसके पास अब कितनी चॉकलेट बची। फ्रेंड्स ये सवाल और एक सवाल और था वो मैंने कराया था फ्रेंड्स, तो आप इस सवाल को कर लीजिएगा, ना हो तो आपसे कमेंट बॉक्स में लिख लीजिएगा। बिल्कुल सिंपल सवाल है दोस्तों, थोड़ा सा माइंड लगाने की आवश्यकता है आपको, क्योंकि इस तरह का सवाल मैं इसी वीडियो में करा चुका हूँ। नेक्स्ट सवाल आपका देखिए यह हो जाएगा कि छः के स्थानीय मान तथा चार के अंकित मान में अंतर। तो पहले हम निकाल लेंगे छः का स्थानीय मान, फिर चार का निकाल लेंगे और इसमें से इसको घटा देंगे, यानी कि जो चार का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, छः का कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक दो तीन छः, ठीक है, क्योंकि छः हमारी संख्या ये है, जितने अंक इसके आगे आएंगे उतने जीरो लगा देंगे, तो इसको घटाइएगा, दस में से चार के छः बचे और यहाँ पर पाँच, छप्पन सौ हो जाएगा आंसर, तो सेकंड वाला ऑप्शन हो जाएगा आपका सही। चलिए ये भी आपका सवाल कर सकते हैं, इसको कर लेंगे ना, बिल्कुल कर लेंगे आप।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, ये संख्या दी हुई है ग्यारह से और इस संख्या को तेरह से भाग देने पर प्राप्त शेष फलों का योग बताना है। इन दोनों को इसके भाग कर लीजिएगा, इन दोनों की इससे भाग कर लीजिएगा, फिर क्या होगा, जो शेष फल आएगा उन दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। और अगला प्रश्न है, किसी विद्यालय में 660 विद्यार्थी हैं, इन विद्यार्थियों का दो तिहाई लड़के हैं, लड़कों की संख्या का तीन चौथाई लड़की खिलाड़ी हैं और लड़कियों की संख्या का एक चौथाई खिलाड़ी है। विद्यालय में कुल कितनी खिलाड़ियों की संख्या है? चलिए दोबारा से ठीक तरह से पढ़ लीजिएगा, मैं इस सवाल को करा ही देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 118 है आपका ये। चलिए ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों, आराम से कर रहा हूँ कि विद्यालयों में लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी, लड़कों की संख्या हो जाएगी 660 का दो बटे तीन, छः सौ साठ का दो बटे तीन, ठीक है। तो इसको हल करेंगे तो कितना जाएगा हमारा फ्रेंड, दो बटे तीन था ना यहाँ पे, दो बटे तीन, तो इसको हल करेंगे चार सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। फिर आएगा खिलाड़ी लड़कों की संख्या चार सौ चालीस का तीन बटे चार, कितना, जो ये संख्या आ गई हमारी चार सौ चालीस का तीन बटे चार। अब इसको हल करेंगे तो हमारा अंक आ जाएगा तीन सौ तीस, ओके। अब विद्यालय में लड़कियों की संख्या जो 660 था हमारा, उसमें से हम घटा देंगे 440, तो देखिए कितना आ गया हमारा, 220 आ गया। अब क्या करेंगे, विद्यालय में खिलाड़ी जो लड़की हैं उनकी संख्या देखनी है हमें, तो 220 का हमें कितना निकालना है, एक बटे चार। दो सौ बीस का कितना निकालना है, एक बटे चार, तो इतना कितना हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा ना, दो से काटेंगे इसको तो एक सौ दस हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये क्या था, सॉरी, यहाँ पर क्या करना था दोस्तों हमें कि 220 का लिखने में थोड़ा मिस्टेक हो गई थी, 220 का एक बटे चार निकालना है तो 55 हो जाएगा यहाँ पर फ्रेंड्स, 110 नहीं होगा, 55 हो जाएगा। और विद्यालय में कुल खिलाड़ियों की संख्या कितनी हो जाएगी, 330 प्लस 55 तो बराबर हो जाएगा तीन सौ पिचासी। इस तरह से हम कर सकते हैं इस सवाल को। ऑप्शन नंबर आपका दूसरा सही है। देख लीजिए दोस्तों, ये भी सवाल आपका बिल्कुल सिंपल है, आप कर लीजिएगा इस सवाल को, कोई दिक्कत नहीं होगी। इस दहाई वाला सवाल है, ये भी आपका दहाई वाला सवाल है, ये भी आपका सवाल बहुत सिंपल है, तो इन सवालों को आप कर सकते हैं आसानी से फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो बाकी जो सवाल है दोस्तों बस इसी क्वेश्चन पर आधारित है जो मैं करा चुका हूँ। देखिए दोस्तों ये भी सवाल आपका सिंपल है कि स्थानीय वाले के सवाल तो दोस्तों आने ही आने हैं, तो पाँच का स्थानीय मान निकालना है आपको, इसमें से इसमें से निकालना आपको सात का स्थानीय मान, इनका अंतर कर देना आपको, ठीक है। 124 नंबर सवाल है ये, इसका आंसर देखिए मैं आपको बताऊँ चार सौ तिरानवे आएगा सेकंड वाला।
तो फ्रेंड्स आपकी जो है संख्या पद्धति पूरी हो चुकी है और आई थिंक दोस्तों संख्या पद्धति में से ऐसे ही सवाल आएंगे, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा और आप जो है सवाल को छोड़कर नहीं आएंगे। बिल्कुल ठीक है दोस्तों, सवाल को छोड़कर नहीं आएंगे। और फ्रेंड्स लाइक का बटन तो आपको दिख रहा होगा, अंगूठा सा बनना होगा ऊपर को, उसको प्रेस कर देना आपको। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। मैं आपको सिंपल भाषा में बताता हूँ दोस्तों, देसी भाषा में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं फ्रेंड्स, आसानी से समझिएगा, अपने दिमाग में आनी चाहिए लैंग्वेज, ऐसी यूज करता हूँ, ठीक है। Thank you friends, bye bye and take care.